नमस्कार, मैं पूजा, आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। इस वक्त मैं मौजूद हूँ यहाँ पर नजफगढ़ के जाफर कला पुलिस स्टेशन पर और यहाँ पर पुलिस स्टेशन पर सभी BHIM ARMY के लोग मौजूद हैं। लगातार यहाँ पर कल रात से ये लोग मौजूद हैं। क्यों मौजूद है मैं बता देती हूँ, क्योंकि एक दलित समाज से आने वाली लड़की के साथ दरिंदगी करते हैं कुछ हैवान लोग। जो हैवान लोग दरिंदगी करते हैं उस दलित बच्ची के साथ, उसी की न्याय की मांग कर रहे हैं सभी लोग। तो अभी जो है बात कर लेते हैं। सर, क्या नाम है आपका?
सुरेश चावरिया।
जी सर, क्या कुछ मांग लेकर बैठे हैं? दलित समाज से ये बच्ची आती है, इस तरीके से ये रवैया करती है पुलिस और प्रशासन, जिस तरीके से हमेशा से ही ये देखने में आया है कि दलित समाज से आने वाले जो भी महिला या बच्ची होती है उनके साथ गलत होता है तो उसी इसी तरीके का ये रवैया करती है, क्यों?
सबसे पहले तो मैं धन्यवाद करूंगा आपके चैनल का और बहन आपका भी कि इतनी कड़ी धूप के अंदर और रात को बारिश के अंदर भी आपने पूरे मामले को जो है इस चैनल के माध्यम से पूरे देश की बहुजन समाज को दिखाया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और जो मामला हुआ है ये 11 तारीख का मामला है। 11 तारीख से अब तक बहन की बॉडी को परिवार दर बदर न्याय के लिए लेके घूम रहा और कल रात को BHIM ARMY के लोगों ने यहाँ प्रोटेस्ट किया, बारिश के अंदर बहन की बॉडी को रख के न्याय की मांग की। उसके बाद भी जो है एसीपी और डीसीपी और थाना एसएचओ और यहाँ पे कुलदीप हुड्डा, जिसकी लापरवाही की वजह से बच्ची को न्याय नहीं मिल पाया। अगर वो सही समय पे कार्रवाई करते तो वो बहन आज हमारे बीच में होती। तो पुलिस जो है जाति धर्म देख के न्याय करती है, ये तो सुनिश्चित है, क्योंकि केंद्र के अंदर जो भाजपा की सरकार बैठी है, आज देश के हर एक स्टेट में हर एक घंटे हर एक मिनट हमारी बहुजन समाज की बहन बेटियों का रेप करके जंगल में उनकी बॉडी फेंक दी जाती है, जला दी जाती है, सबूत खत्म कर दिए जाते हैं। और आज एक फिर एक निर्भया, आज एक फिर एक मनीषा, और कितनी मनीषा को खोएंगे हम। तो देश के अंदर कानून व्यवस्था तो है ही नहीं। कानून मांगने के लिए जाते हैं तो हमारे लोगों को ही डंडे मार मारे जाते हैं, हमारे लोगों को बंद कर दिया जाता है। तो कहाँ है न्याय? आज पूरे दो दिन से हम न्याय की मांग कर रहे हैं, लेकिन पुलिस के कान पे जू नहीं रेंग रही है और BAHUJNA MEDIA लगातार इसको आवाज़ को बुलंद करने का काम करे, लेकिन गोदी मीडिया एक भी नहीं आई है यहाँ पे। क्या उनकी बहन बेटी नहीं है? निर्भया कांड होता है, पूरे देश और पूरी दुनिया के लोग मोमबत्तियाँ लेके न्याय की मांग करते हैं। ये दलित की बेटी की असली आवाज़ नहीं उठा रहे।
तो बड़ी शर्म की बात है, देश के लोगों को भी जो है, अरे भाई रोडों पे नहीं आ सकते तो घर में एक एक सोशल मीडिया पे एक लाइव चलाए अपने मोबाइल फ़ोन से, फेसबुक पे, इंस्टा पे, Twiter पे हैशटैग चलाए। जैसे कल हमारे BHIM ARMY के लोगों ने हैशटैग चलाया तो उससे प्रशासन को थोड़ी सी जो है शर्मिंदगी महसूस हुई, तब जाके उन्होंने दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। और ये गैंग रेप है, इसके अंदर लगभग चार से पाँच लोग शामिल थे। पहले उसका रेप किया गया, उसको जो है जलाया गया बॉडी को, और दस फुट गहरे गड्ढे के अंदर मिट्टी के नीचे दबा दिया गया। हमारे हरियाणा के BHIM ARMY की टीम वहाँ पहुँची और हरियाणा पुलिस ने पूरा जो है साथ दिया हमारा, और वहाँ से बॉडी को बरामद करा के दिल्ली पुलिस को बुला के यहाँ पे हमने बॉडी को कब्जे में लेके प्रोटेस्ट किया। लेकिन स्वाति मालीवाल जो हमारी दिल्ली के आयोग की चेयरमैन है, हमारी बहन है वो, वो भी हमारे समाज के, क्योंकि बाबा साहब ने संविधान में हमें जो दिया है बहन बेटों का मान सम्मान स्वाभिमान करने के लिए, क्योंकि हम बहन बेटों का मान सम्मान स्वाभिमान।
अभी तक आई जय हिंद, स्वाति जय हिंद यहाँ पर।
जय हिंद तो हटा ले अपने नाम के आगे से, ठीक है ना। बड़ी शर्म की बात है कि स्वाति मालीवाल जो एक ब्राह्मण समाज की बहन के साथ रेप होता है तो राजघाट के ऊपर अनशन पे बैठ जाती हैं सिर्फ राजनीति करने के लिए। आज उनको पोस्ट मिल गई तो बहुजन समाज के, दलित समाज की बहन बेटों के साथ जुर्म जाति अत्याचार होते हैं तो आवाज़ को नहीं उठाते, यहाँ तक कि एक ट्वीट भी नहीं किया। और हमारे जितने भी मंत्री हैं, दलित समाज के हों या अपर समाज के हों, तो उनको भी शर्म आनी चाहिए बहुजन समाज के लोगों का वोट लेने के लिए, लेकिन न्याय देने के लिए नहीं है वो लोग। तो बहुत शर्म की बात है ये।
जिस तरीके से नेता, राजनेता एक शिवलिंग के वहाँ पर हो जाने से, एक दलित प्रोफेसर के एक ट्वीट कर देने से उन पे एफआईआर कर देते हैं, फिर इतनी ढेर सारी टिप्पणियाँ होने लगती हैं, मगर एक दलित समाज से एक बच्ची के साथ इस तरीके की दरिंदगी हो जाती है, किसी भी राजनेता या नेता से किसी से भी एक ट्वीट तक नहीं होता है। ऐसा क्यों हो रहा है?
बहन, सबसे बड़ी बात तो जो दिल्ली की देश की पुलिस है ना, वो इनके हाथों की कठपुतलियाँ हैं केंद्र सरकार की, जैसा वो बोलेंगे वो करेंगे। आपने देखा होगा ज्ञानवापी वाले मामले में प्रोफेसर रतन लाल जी ने एक ट्वीट किया, उस पर पूरा हंगामा हुआ, उनको अरेस्ट करके ले गए। कोई इतना मतलब वो भी नहीं कहता कि, लेकिन इतने सदियों साल पुराना शिवलिंग तो ढूंढ लिया उन्होंने, यहाँ पे चार आरोपी नहीं ढूंढे जा रहे उनसे, तो बड़ी शर्म की बात है।
इतनी तत्परता उन्होंने उन पे एफआईआर करने में दिखाई है जिस तरीके से, तो तत्परता ये इनका अब संविधान नहीं कहता है कि इसी तरीके की तत्परता उन अपराधियों को भी पकड़ने में दिखानी चाहिए।
देखिए, बहुजन समाज, बाबा साहब ने कहा शिक्षा वो शेरनी का दूध है, जो पिएगा वो धाड़ेगा। आज हमारा समाज शिक्षा का वो दूध पी चुका है और पी रहा है, क्योंकि शिक्षा सवाल पैदा करती है। शिक्षा इतनी महंगी कर दी कि हमारे बहुजन समाज के बच्चे शिक्षा प्राप्ति ना कर पाए, पाखंडवाद में घुसे रहे, कावड़ लेने जाए, ये सारा मामला बना है। और उस कावड़ के पैसे इनका ब्राह्मण का बच्चा I S I P S Oxford university में पढ़े बाहर जाके। तो अब ये ब्राह्मणवाद भी ख़त्म करना होगा देश के अंदर, और बाबा साहब के मिशन को आगे लेके जाना, बहुजन समाज के बच्चों को हमें तैयार करना मिशन के लिए भी, और आईएएस, आईपीएस सभी चीज़ों की तैयारी करानी है ताकि हमारे लोग संसाधनों के अंदर बैठे होंगे तो हमें रोड पे इस तरीके से न्याय के लिए भीख नहीं मांगनी पड़ेगी, क्योंकि मांगने से भीख मिलती है। BHIM ARMY के लोग तो अधिकार छीन के लेते हैं और ये अधिकार हम छीन के लेके जाएंगे इनसे। रात को एसीपी साहब से मैंने उनको बोला था ये बात, क्योंकि वो मीठी मीठी बातें कर रहे थे हमारे सभी लोगों के लिए। हम बारिश में भीग गए तो उन्होंने चाय मंगाई, हमने वो चाय फेंक दी थी, उन्होंने चाय नहीं पी। हमने चाय नहीं पीने आए यहाँ पे, हम अपने घर में अच्छा खाते, अच्छा पहनते, अच्छा सब कुछ करते हैं, लेकिन हमें न्याय चाहिए। आपकी चाय नहीं पीनी हमें। जब तक न्याय नहीं मिलेगा बहन के लिए BHIM ARMY का एक एक कार्यकर्ता यहाँ पे धूप हो, बारिश हो, गर्मी हो, आंधी हो, तूफान हो, यहाँ पे बैठे रहेंगे जब तक न्याय नहीं मिलेगा। और स्वाति मालीवाल से क्या देना चाहता हूँ कि आप भी बहनों समाज की शर्म आनी चाहिए। आपकी आंखों में शर्म नहीं है कि आप यहाँ पे आके डीसीपी या एसीपी प्रेशर बना के इस बहन को न्याय दिला सकें? तो जाति देख के न्याय की बात नहीं करो। और हो सकता है कि हम स्वाति मालीवाल का घेराव करें जाके।
जिस तरीके से इतना बड़ा ये मतलब कांड हुआ है यहाँ पर, एक तरीके से हाथरस का ही जो है कांड दोहराया गया है। सिर्फ यहाँ पर एक मामूली सी दिल्ली महिला आयोग की 181 की गाड़ी खड़ी हो जाती है आकर के। क्या उनका फ़र्ज़ नहीं बनता था यहाँ आकर के बात करनी चाहिए थी परिजनों से? और इस तरीके से जो और भी केसों में वो जाती हैं, यूपी चली जाती है, हाथरस में सिर्फ जहाँ लाइमलाइट मिलती है वहाँ पे पहुँच जाती है, यहाँ कोई नहीं दिखता।
देखिए, लाइमलाइट मिली कहाँ से इन नेताओं को? अगर चंद्रशेखर आज़ाद साहब और BHIM ARMY का एक एक कार्यकर्ता अलीगढ़ जाके बहन मनीषा की आवाज़ को बुलंद करने का काम नहीं करता, दिल्ली रेफर नहीं कराता, सफदरजंग में नहीं लाता, तो नेता नेताओं की नेतागिरी नहीं चमकती। राहुल गांधी जी हाथरस जाते हैं, राहुल गांधी की सरकार जो है राजस्थान में भी वहाँ पे मूछ रखने पे हमारे भाई को गोली मार दी जाती है, हमारी बहनों के लगातार रेप होते हैं, वहाँ क्यों नहीं जाते वो? क्योंकि ये सिर्फ वोट की राजनीति है और बहुजन समाज इनके हथकंडों को समझ चुका है। आपने देखो प्रियंका गांधी यूपी के अंदर जगह जगह वाल्मीकि समाज की गलियों के अंदर, घरों के अंदर जाके, मंदिरों के अंदर जाके उनके घर में खाना खा रही थी, मंदिरों में सफाइयाँ कर रही थी। जो एक अपना कपड़ा तनका नहीं धो सकती वो आज हमारे घर की सफाइयाँ कर रही है, मंदिरों की सफाइयाँ कर रही है, सिर्फ एक वोट पाने के लिए। तो बहुजन समाज बेवकूफ़ नहीं है। और आपने देखा भी होगा जिस तरीके से बहुजन समाज ने इस कांग्रेस का सुपड़ा साफ करा, आम आदमी पार्टी का भी करेगी और भाजपा का भी करेगी। देश के अंदर आने वाला समय हमारा बहुजन इस देश का हुक्मरान बनेगा और जब हम हुक्मरान बनेंगे तो हमें मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हम देने वाले बनेंगे। अभी तो हम मांगने वाले हैं। और बाबा साहब ने जो हमें वोट डालने का अधिकार दिया, इस चैनल के माध्यम से बहुजन समाज से मैं अपील करता हूँ, उस वोट का सही इस्तेमाल करें। जो आपके लिए लड़ रहा है, आपके लिए खड़ा है, उस ईमानदार नेता को अपना वोट दे के संसद में भेजने का काम करें, ताकि वो आपके अधिकारों की रक्षा को रक्षा कर सके और देश जो है संविधान से चल सके।
सर, जिस तरीके से संगीता का पता चल रहा है, उभरती हुई सिंगर थी, अच्छे संगीत वो जो है गाती थी, और इसी तरीके से प्रोफेसर रतन लाल जी भी जो उनको वहाँ पर घर मिला हुआ है, प्रोफेसर हैं, तो क्या इसी तरीके से दलित समाज के लोग अगर ऊपर उठ रहे हैं तो ये सवर्ण लोग जो हैं उनको कुचलने का काम कर रहे हैं क्या?
आप देखेंगे कल से हम लोग यहाँ BHIM ARMY के लोग एकत्रित हैं बारिश आंधी तूफान में, लेकिन कोई भी जो अभी सत्ता में सरकार है वहाँ का कोई भी नुमाइंदा, कोई भी व्यक्ति यहाँ पे उपस्थित नहीं है। तो इससे साफ जाहिर होता है कि ऊपर जो सरकार बैठी है वो स्वर्ण सरकार है, जो दलित समाज के लिए कभी कार्य नहीं करती है, सिर्फ दिखावे की राजनीति देख खेलती है। और वोट लेने के टाइम पे तो ये लोग एकत्रित हो जाते हैं, जा कर के मंदिरों पे हमारे झाड़ू भी लगाते हैं, लोगों का समर्थन भी करते हैं, लेकिन जब बात आती है शोषण के ऊपर हमारे अधिकार की, तो ये लोग उसे इग्नोर करते हैं और प्रशासन से हमें नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं कि ताकि ये दलित समाज आगे ना आ पाए। अगर हमारी कोई बहन बेटी बाहर निकल कर सिंगर का, का काम कर रही है, घर चला रही है, उसके साथ क्या शोषण होता रहेगा? लोग उसको प्लानिंग करते हैं, उसको बुलाते हैं, उसका रेप कर देते हैं, उसको गाड़ देते हैं। इनको पता है ये दलित वंचित वर्ग है, ज़्यादा नहीं बोल पाएगा। ऊपर जो बैठे हुए अधिकारी हैं वो हमारा शोषण कर रहे हैं। पुलिस प्रशासन जो है कंटिन्यू हमें गुमराह कर रहा है। यहाँ पर कल हम रात से बारिश में बैठे हुए हैं, बॉडी बारिश में भीगती रही। यहाँ के एस एच ओ साहब ने ये तक नहीं कोशिश की कि उस बॉडी को ढका जाए, कोई तिरपाल वगैरह लगाई जाए या कुछ किया जाए। तो इससे साफ जाहिर होता है।
मैं महेश पहवाल हूँ, दिल्ली आज़ाद समाज पार्टी का अध्यक्ष। हम पिछले 24 घंटे से पीड़ित परिवार के साथ हैं। सारा प्रकरण हमें जिस तरह से समझा, उनसे बात सुनने को मिला कि 100% पुलिस की लापरवाही की वजह से ये सारा मामला बना है। पुलिस चाहती सही समय पे उचित कार्रवाई करके बहन को ढूंढ सकती थी, वो गुड़िया हमारे बीच हो सकती थी, क्योंकि वो एक बहुजन समाज की बेटी है। फाइल दबा के बैठे रहे, थाने में पीड़ित परिवार को रोज 2-3 घंटे बिठा के रखते थे कि देख रहे हैं, कर रहे हैं। वो तो ढूंढने के लिए आते थे कि भाई हमारी क्या कार्रवाई हुई। जितना एविडेंस मटेरियल इकट्ठा हुआ सब पीड़ित परिवार ने खुद से इकट्ठा किया, पुलिस का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं था। खुद से उन्होंने फुटेज होटलों की, ढाबों की, रोडों की खुद से फुटेज निकलवाई, अपनी लॉगिंग आईडी से उसका, लो, उसकी लोकेशन ट्रैक कराई। पुलिस का कोई नहीं था मामला। कुलदीप हुड्डा नामक एक आईओ है जिसे डीसीपी खुद बचाना चाहते हैं। पुलिस प्रशासन अपनी लापरवाही को देखते हुए ना अब लड़की पे ही गलत इल्ज़ाम लगा रहे हैं, किसी के रिलेशन में थी, इसमें थी, उसमें थी। वो अपनी नाकामी छुपाने के लिए ये काम सब काम कर रहे हैं। हम तीन मुख्य मांगों को लेके यहाँ बैठे हैं कि तुरंत प्रभाव से उन्हें सुरक्षा मुहैया कराई जाए, क्योंकि 5 बहनों की एक बहन थी, नौकरी वही करती थी, इन्हें आर्थिक संकट से गुजरना पड़ेगा आने वाले समय में, इन्हें एक नौकरी मिल जाए सरकारी। और हम ये परिवार नहीं मांग कर रहा, ये BHIM ARMY आज़ाद समाज पार्टी मांग कर रही है कि इन्हें 1 करोड़ रुपए का मुआवजा, जो कि बहुत सारे उदाहरण ऐसे हैं दिल्ली सरकार देती है घर जाके, लोगों के घर पहुंच के, तो हम सरकार से आग्रह करेंगे कि यहाँ पे भी आए, ये भी आप ही के राज्य की बेटी है, ये भी आप ही की बेटी है, आप आओ, जैसे औरों को जाके देते हो तुम, वहाँ भी आओ और एक करोड़ रुपए दे के पीड़ित परिवार को संवेदना अपनी व्यक्त करें और इस मैटर को यहीं के यहीं ख़त्म करके उचित धाराओं में कार्रवाई करके प्रशासन अपना काम आगे, इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ाए।
असंवेदनशीलता दिखाई जा रही है इस मामले में, तो आपको नहीं लगता है कि पुलिस प्रशासन और सत्ता के अधिकारी बैठे हुए इसका गलत इस्तेमाल कर रहे हैं?
आज तो बिल्कुल है, आप देख ही रहे हैं, इक्कीस तारीख को तहरीर दी हुई है, आज बाईस तारीख को हमारे ट्वीट की वजह से एफआईआर लॉन्च होती है। पुलिस तो फाइल दबा के बैठी हुई थी, आईओ साहब तो काम ही नहीं कर रहे थे, उनसे पूछो तो वो बोलते थे कि आप हमें काम सिखाओगे। तो ये तो लापरवाही है। अगर ये कोई पूंजीपति की बेटी होती, ये किसी ब्राह्मणवादी की बेटी होती, तो शासन प्रशासन यहाँ पे एक होके उसे ढूंढ रहा होता। अभी कोई बोरिंग हो रही हो, अभी कोई लेंटर डल रहा हो, तमाम एसीपी है तुम्हारे बीट वीट वाले सब पहुंच जाते हैं, सट्टा सब अब वहाँ अपने मंत्री ने पहुंच जाएंगे। लेकिन ग्यारह दिन से हमारी बहन गायब थी, पुलिस उसे आइडेंटिफाई आइडेंटिफाई नहीं कर पाई।
अभी जिस तरीके से शिवलिंग का मामला चल रहा है, पूरी मीडिया उसको कवरेज कर रही है और यहाँ पर जो है नेशनल मीडिया से एक भी नहीं दिखाई दे रहा है, तो ये क्या पूरा जो है षड्यंत्र है पूरा सभी का मिला हुआ?
ये, ये तो ये तो है, ये पाँच सौ साल पुरानी मस्जिद में से ये शिवलिंग ढूंढ सकते हैं चार दिनों में, लेकिन हमारी बहन को नहीं ढूंढ सकते ये लोग, क्योंकि वो दलित की बेटी है, वो गरीब की बेटी है, वो बहुजन समाज की बेटी है।
अभी आपने बताया कि उसके ऊपर ही जो है ये पुलिस वालों ने जो है लांछन लगा दिया। इसी तरीके से हैदराबाद जो कांड हुआ था उसमें भी उस बेटी के साथ जो है लांछन ही लगा दिया था कि वो स्कूटी पे जा रही थी और इसी तरीके से लड़के के साथ उसके संबंध थे। जब इनकी क्या ये नाकामी है इस पुलिस वालों की?
हाँ जी, हंड्रेड परसेंट जिन धाराओं में पकड़े गए लोगों पे कार्रवाई हो रही है, उन्हीं धाराओं में पुलिस प्रशासन का जो आईओ है कुलदीप हुड्डा, बहादुर सिंह, उन पे भी कार्रवाई उन्हीं धाराओं में होनी चाहिए। उनकी लापरवाही है, हंड्रेड परसेंट उन्हें पुलिस प्रशासन बचा रहा है। हम ये मांग करते हैं कि अगर वो सही कार्रवाई करते, सही समय पे कार्रवाई करते, तो आज हमारी बहन हमारे बीच में होती, ये हम लोगों को प्रदर्शन करना ना पड़ता।
BHIM ARMY की टीम लगातार रात से मौजूद है उस दलित समाज की बच्ची के साथ जो अन्याय हुआ है उसके ही न्याय की मांग को लेकर यहाँ लगातार रोडों पर बैठी हुई है, इस थाने के सामने बैठी हुई है। पुलिस प्रशासन को आप देख सकते हैं कहीं पर भी दूर दूर तक मौजूद नहीं है, जैसे यहाँ पर कुछ घटना ही नहीं घटी है। इस तरीके से असंवेदनशीलता ये पुलिस प्रशासन दिखा रहा है, ये पूरी सत्ता दिखा रही है, पूरी मीडिया जो है एक शिवलिंग को कवर करने पहुंच जाता है, मगर यहाँ पर कोई गोदी मीडिया आपको सामने नहीं दिखेगा, किसी भी तरीके की मीडिया आपको नहीं दिखेगी सामने। आप देख सकते हैं मैं यहाँ जफरपुर कला थाने के सामने ही मौजूद हूँ। कोई दूर दूर तक पुलिस वाले नहीं दिख रहे हैं, दो पुलिस वाले महिला कर्मी खड़ी हुई हैं, कोई यहाँ नहीं दिखेगा आपको कि कोई भी यहाँ पर खड़ा हो, प्रशासन से खड़ा होकर, या कोई जवाबदेही वाला व्यक्ति नहीं आपको दिखेगा, कोई पुलिस वाला नहीं मौजूद है। और उस बॉडी को जो है, उस बच्ची जो दलित समाज से बच्ची आती है जिसके साथ दरिंदगी की है कुछ हैवानों ने, उस बच्ची के शव को भी अंदर रख लिया जाता है पोस्टमार्टम के नाम पर, और ये कह दिया जाता है जब तक आप उसे अंतिम संस्कार नहीं कर देंगे तब तक हम नहीं देंगे। उस दलित समाज की बच्ची है जिसके साथ ये घटना घटी है, उसके परिजन और BHIM ARMY की टीम लगातार यहाँ मौजूद है। लगातार मैं इसी तरीके से आपको दिखाती रहूँगी कवरेज। सहयोगी धर्मेंद्र के साथ मैं पूजा माथुर, नई दिल्ली।